जैहिन दोस्तों आप सबका बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल GTS Info में Department of Post का पलपल का आपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब किजिएगा GTS Info को चलिए आप सभी का समस्ता का समाधान कर दिया है हमने और हमने क्या Department of Post ने हमने भी इसलिए चिथी लिखा था Ministry of Communication को पता नहीं हो चिथी पहुचा था की नहीं ठीक है चलिए यहाँ पर देखिए एक बहुत अच्छा न्यूस जो आ रहा है डागवण संक्सत मार्क से ओ है 29 आज ही के दिन रेलिस हुआ है यह क्या है Processing of Transfer Applications of GTS ठीक है तो GTS Transfer के लिए आप एक पॉर्टल बनवा दिया जाएगा आप सभी के लिए मोटा मोटा बात यही है आप डिटेल्स में देख लेंगे जो कि आप लोग खुद ही यूस करेंगे और बहुत अच्छी तरीके से आप लोग को ट्रांसफर मिल जाएगा बहुत कुए को मिल जाएगा पॉर्टेंट अच्छी तरीके से काम कर रहा है अपनी पोजिशन पे बहुत क्वीक फास्ट बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहातर मतलब अमरित काल का भड़पूर उपया यहां पे हो रहा है जैसे की देखा जा रहा है in order to ensure seamless transition to the proposed transfer portal following term timelines have been decided by the competent authority to process the transfer request GDSS may allow to submit their request to a transfer only till 15 10 2022 no application of GDS transfer will be entertained in the manual order after 15 10 22 under any circumstances circles region divisions shall finalize all pending requests for limited transfer received up to 15 10 2022 by 13 11 2022 and certificate of nil pendency report duly signed by DPS headquarter of the circle will be forwarded to this office by 2 12 2022 positively for processing of request through proposed transfer portal instruction would be issued separately I therefore redirect to request you issue suitable instruction to all concerns ठीक है तो जैसे आप देख सकते हैं रवी परवा यहां पर साइन किये है और यह जो पोर्टल तैयार होगा डिसमबर के इन तक तैयार होगा तब आपका और हमारा बहुत बहुत सुविधा यहां पर हो जाएगा ठीक है दोस्तों आज के वीडियो इतना ही लाइक किजिएगा शेयर किजिएगा सब्सक्राइब किजिएगा जीरियस इन्फो को